अगर आप bankit के रिटेलर हैं तो मनी ट्रांसफ़र का काम ज़रूर करते होंगे। अगर आपका रियर केस में कभी कोई मनी ट्रांसफ़र पेंडिंग हो जाता है तो उस पैसे को अपने वॉलेट में रिफंड कैसे लाएंगे, इस वीडियो में आपको सभी जानकारी स्टेप बाय स्टेप दिया गया है। वीडियो को बिना स्किप किए हुए शुरू से अंत तक जरूर देखें ताकि आपको ये पता चले कि मनी ट्रांसफ़र का पैसा फंस जाता है तो कैसे रिफंड करते हैं। दोस्तों, मनी ट्रांसफ़र का प्रोसेस बहुत आसान होता है। मनी ट्रांसफ़र करने के लिए हम लोग डीएमटी पे क्लिक करते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं, मोबाइल नंबर डाल के सबमिट करते हैं। उसके बाद यहाँ पे बाई आईएफएससी पे क्लिक करते हैं और उसके बाद यहाँ पे अमाउंट डाल देते हैं और रिमार्क में अपना या फिर अपने दुकान का नाम डाल देते हैं और उसके बाद यहाँ पे पे नाउ पे क्लिक करने के बाद ओके करते हैं। इंस्टेंट मनी ट्रांसफ़र हो जाता है, लेकिन रियर केस में कभी-कभी पेंडिंग हो जाता है, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। अगर आप ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में भी जा कर के देखते हैं तो आपको वहाँ पे स्टेटस में पेंडिंग दिखाई देता है। तो पेंडिंग होने के बाद आपको कुछ देर वेट करना है, दो घंटे तक लग सकते हैं सक्सेस होने में। अगर सक्सेस नहीं होता है तो आपके मोबाइल नंबर पे एक मैसेज आ जाता है रिफंड करने का, जिस नंबर से आप मनी ट्रांसफ़र किए थे। उसके बाद जब आप ट्रांजेक्शन हिस्ट्री में जा कर के देखेंगे तो स्टेटस में आपको दिखाई देगा रिफंड पेंडिंग, यानी कि ये पैसा आप अपने वॉलेट में रिफंड कर सकते हैं। ये पैसा आप सक्सेस होने वाला नहीं है। रिफंड कैसे करना है वीडियो में आगे देखिए। पैसा रिफंड करने के लिए आपको bankit ऐप लॉगिन कर लेना है और नीचे आपको यहाँ पे माई डैशबोर्ड दिखाई देगा। इसमें आपको सबसे पहले दिखाई देगा ट्रांजैक्शन हिस्ट्री। आपको यहाँ ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पे क्लिक करना है। उसके बाद आप जितने भी ट्रांजैक्शन किए हुए होंगे वो सभी डिटेल्स आपको दिख जाएगा। जो मनी ट्रांसफ़र पेंडिंग है उस पर आपको क्लिक करना है। इसमें स्टेटस में आपको दिखाई देगा रिफंड पेंडिंग, मतलब कि ये पैसा आप रिफंड कर सकते हैं। रिफंड करने के लिए आपको यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी दिखाई देगा और यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा टैप टू कॉपी। इस ट्रांजैक्शन आईडी को कॉपी कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ओके करना है। ये ट्रांजैक्शन आईडी कॉपी हो जाएगा। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। उसके बाद आप जहाँ से मनी ट्रांसफ़र करते हैं, यानी कि यहाँ डीएमटी पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद एडमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल के सबमिट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मनी ट्रांसफ़र करने का प्रोसेस आता है। इसमें आपको नीचे दिखाई देता है यहाँ पे रिफंड ट्रांजेक्शन, यहाँ रिफंड ट्रांजेक्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर ऑलरेडी दिया रहेगा। आपको यहाँ ट्रांजैक्शन आईडी दिखाई देगा। आपने जो ट्रांजैक्शन आईडी कॉपी किया हुआ है उसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और आपके मोबाइल नंबर पे जो ओटीपी गया होगा उसको यहाँ पे डाल के सबमिट करेंगे। अगर आपके मोबाइल नंबर पे पहले ओटीपी नहीं गया है तो आप यहाँ से रीसेंड करेंगे, आपके मोबाइल पे ओटीपी जाएगा। जो मोबाइल पे ओटीपी जाएगा वो यहाँ पे डाल देंगे। ट्रांजैक्शन आईडी और ओटीपी डाल के जब सबमिट करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा ट्रांजैक्शन रिफंडेड सक्सेसफुल।
आपका जो पैसा है वो रिफंड हो चुका है। यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करके बैक हो जाना है। पैसा इंस्टेंट आपके वॉलेट में आ जाता है। मनी ट्रांसफ़र करते समय रिटेलर को हमेशा ये ध्यान देना है कि मनी ट्रांसफ़र करने के लिए या तो रिटेलर अपना मोबाइल नंबर यूज कर सकता है या फिर जिसका मनी ट्रांसफ़र करना चाहता है उस कस्टमर का मोबाइल यूज कर सकता है। क्योंकि आप भी जानते हैं कि अगर पैसा फंस जाता है तो पैसा को रिकवर करने के लिए उसी मोबाइल नंबर का ज़रूरत पड़ता है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको bankit का रिटेलर या डिस्ट्रीब्यूटर आईडी लेना है तो मेरा WhatsApp नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।